हेलो दोस्तों, आप सभी का Ugipur Classes में स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम kaksha 9 vigyan के ardhvaarshik परीक्षा के पेपर 2022 को देखने वाले हैं। देखते हैं विज्ञान का पूरा हल देखेंगे, आपको वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर पहला प्रश्न दिया है कि दूरी का मात्रक होता है, तो आप जानते हैं कि दूरी का मात्रक मीटर होता है, मीटर पर सेकेंड जो कि वेग का मात्रक होता है। दूसरा क्वेश्चन दिया कि यदि किसी पिंड का विस्थापन समय के वर्ग के अनुक्रमानुपाती हो तो वस्तु गमन करती है। यदि किसी पिंड का विस्थापन समय के अनुक्रमानुपाती हो जाएगा तो जो उसका समान हो जाएगा एक नियत हो जाएगा, त्वरण भी समान हो जाएगा और त्वरण भी क्या होगा, नियत होगा, और यहाँ पर एक समान त्वरण से यही ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद दिया कि यदि हम पेड़ की शाखा को तेजी से हिलाएं तो पत्तियां पेड़ से अलग हो जाती है, तो किसके कारण, तो जड़त्व के कारण अलग हो जाती है। किसके कारण, जड़त्व के कारण अलग हो जाती है। जब किसी पत्ती यानी पेड़ की शाखा को हिलाते हैं तो पत्तियां पेड़ से अलग होती हैं, तो जड़त्व के कारण अलग हो जाती हैं। उसके बाद दिया कि 50 किग्रा द्रव्यमान की एक वस्तु 6 मीटर पर सेकंड के नियत वेग से गमन करती है, तो संवेग बताइए। आप जानते हैं P बराबर होता है एम वी, क्या होता है, P बराबर एम वी होता है। किग्रा क्या, इसका द्रव्यमान और वेग है 6, तो गुणा कर देंगे छः पच्चीस तीस, तीन सौ किग्रा मीटर पर सेकेंड आएगा। तो इसमें ऑप्शन में गलत है, इसलिए उत्तर इसका कितना हो जाएगा, 300 ही होगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन आप में दिया है, देख सकते हैं कि न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण नियम लागू होता है केवल आवेशित कणों के लिए, केवल ग्रहों के लिए, केवल आकाशीय पिंडों के लिए, या सभी के लिए, तो सभी के लिए लागू होता है। उसके बाद घनत्व का एसआई मात्रक क्या होता है, तो घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन। क्या होता है, द्रव्यमान बटे आयतन। द्रव्यमान होता है किग्रा, इसका होता है मीटर क्यूब, किग्रा प्रति metre cube. Option number B क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद सातवां क्वेश्चन दिया है कि यदि एक कार, कहा कि एक कार 50 न्यूटन के स्थिर बल के साथ 100 मीटर की दूरी तय करती है तो तय किया गया कार्य, कार्य क्या होता है, W बराबर एफ इंटू डी होता है, विस्थापन होता है। तो एफ का मान दिया है 50 न्यूटन, डी का मान दिया है 100, तो 50 का गुणा 100 में करेंगे कितना हो जाएगा, 5000 जूल हो जाएगा। कितना, 5000 जूल। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट उत्तर हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो अगला यहाँ पर दिया है पदार्थ के कणों के बीच उपस्थित आकर्षण बल को क्या कहते हैं। तो पदार्थ के कणों के बीच जो आकर्षण बल होता है, जो पदार्थ के कणों को आपस में बांधे रहता है, उसे कहते हैं अंतरा आणविक बल। क्या कहते हैं, अंतरा आणविक बल कहते हैं। उसके बाद है नौसादर और नमक के मिश्रण को नौसादर पृथक किया जा सकता है। तो नौसादर जो होता है सीधा ठोस अवस्था से गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाता है, और जो भी पदार्थ ठोस अवस्था से गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं उसे उधरोत्पातन कहते हैं। तो उधरोत्पातन विधि द्वारा इसको अलग किया जा सकता है। उसके बाद तत्वों का वर्गीकृत किया जा सकता है, तो तत्वों को धातु, अधातु, उपधातु तीनों में वर्गीकृत किया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर बी भी क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। कहा कि वह धातु जो <clears throat> अगला क्वेश्चन क्या है कि वह धातु जो धातु होते हुए भी कमरे के ताप पर द्रव है, जो धातु अधिकतर होते हैं ठोस अवस्था में होते हैं, लेकिन यह द्रव अवस्था में पाया जाता है, तो एकमात्र धातु है जिसे पारा कहते हैं, यह द्रव अवस्था में पाया जाता है। अगर अधातु पूछे तो जो द्रव अवस्था में पाया जाए तो उसे ब्रोमीन कहते हैं। उसके बाद आप देखते हैं अगला क्वेश्चन दिया कि सीसा का प्रतीक क्या होता है, तो सीसा का प्रतीक पीबी होता है। सीए जो है कैल्शियम का है, सीओ जो है कोबाल्ट का है, एजी जो होता है सिल्वर का होता है, इसे चांदी भी कहा जाता है। उसके बाद बोरान का प्रतीक क्या है, तो बोरान का बी होता है, बे यहाँ पर दिया है बोरान, यहाँ बी बेरिलियम दिया है, बी आर का क्या है ब्रोमीन हो गया, उस यही ब्रोमीन जो होता है द्रवावस्था में पाया जाता है। उसके बाद अगला दिया है कि कोशिका वंश की परंपरा किसने दी थी, कोशिका वंश की परंपरा जिसने विरचो ने दी थी, किसने, विरचो ने दी थी, रॉबर्ट हुक ने इसकी खोज की थी। उसके बाद दिया कि यदि कवच रहित अंडे को शुद्ध जल में पांच मिनट के लिए रखा जाए तो अंडे पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो कवच रहित अंडा है शुद्ध जल में रखा जाता है तो अंडे पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। क्या होता है, अंडे पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। उसके बाद है प्रकाश संश्लेषण उत्तरदायी होता है, तो प्रकाश संश्लेषण जो कि हरित लवक क्लोरोप्लास्ट के लिए उत्तरदायी होता है, तभी यानी क्लोरोप्लास्ट में मैग्नीशियम पाया जाता है, इसीलिए इसमें क्या होता है प्रकाश संश्लेषण के लिए उत्तरदायी होता है। उसके बाद सत्रह नंबर क्वेश्चन आपने दिया है, यहाँ पर देख सकते हैं कि विशेष कार्य करने के लिए समस्त कोशिकाओं के समूह को क्या कहते हैं, तो कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन से ऊतक में कोशिकाएं मृत पाई जाती है, तो दृढ़ ऊतक जो होता है उसमें कोशिकाएं क्या होती है, मृत पाई जाती है। उसके बाद है रुधिर होता है, तो रुधिर एक संयोजी ऊतक होता है। रुधिर क्या होता है, एक संयोजी ऊतक होता है। बीसवां क्वेश्चन दिया कि चमगादड़ किस वर्ग का जंतु है, तो चमगादड़ जो होता है स्तनी वर्ग का जंतु होता है। उसके बाद खंड ब से प्रश्न दिया है, यहाँ पर पहला प्रश्न दिया कि वेग समय प्रतिबद्ध क्षेत्रफल की राशि को प्रदर्शित करता है। वेग समय क्षेत्रफल यानी जब वेग बढ़ेगा समय के साथ तो क्या होगा, त्वरण होता है। क्या होता है, त्वरण, यानी वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर समान वेग है, यहाँ पर वेग और समय के साथ बढ़ रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं वेग वेग बढ़ रहा है, यहाँ पर घट रहा है, यानी एक समान त्वरण हो गया, यानी ये त्वरण जो है असमान रूप से बढ़ घट रहा है, तो इसको कहते हैं त्वरण। यानी पहले ऑप्शन क्या हो जाएगा, त्वरण हो जाएगा। उसके बाद दिया कि यदि किसी पिंड का द्रव्यमान यम तथा वेग भी है तो संवेग बताइए। तो आप संवेग जानते हैं P बराबर क्या होता है, एम भी होता है। P बराबर क्या होता है, एम भी होता है। यहाँ पर देख सकते हैं कि वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं, अतः वेग समय ग्राफ या क्षेत्रफल त्वरण को प्रदर्शित करेगा। दूसरा क्वेश्चन दिया कि किसी पिंड का वेग भी तथा समय द्रव्यमान यम हो तो उसका संवेग क्या होगा, P बराबर यम भी होगा। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन देख सकते हैं कि भूमध्य रेखा पर किसी वस्तु का भार ध्रुवों की तुलना पर कम क्यों होता है। आप जानते हैं कि जो पृथ्वी है पूर्णतया गोल नहीं है बल्कि ध्रुवों पर चपटी है, इसलिए त्रिज्या कम होने के कारण क्या होता है, भूमध्य रेखा पर ध्रुवों की तुलना में कम होता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं पृथ्वी पूर्णतया गोलाकार नहीं है, पृथ्वी पूर्णतया गोलाकार नहीं है तथा पृथ्वी की त्रिज्या ध्रुवों पर कम भूमध्य रेखा पर अधिक होती है, इसलिए भूमध्य रेखा पर किसी वस्तु का भार ध्रुवों की तुलना में कम होता है। क्यों कम होता है? क्योंकि जो वहाँ का गुरुत्वीय त्वरण होता है कम अधिक होता है यहाँ पर, इसलिए यहाँ पर ध्रुवों पर इसका भार कम हो जाता है।
उसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपने दिया है कि एक कृत्रिम उपग्रह बयालीस हजार दो सौ पचास किलोमीटर की त्रिज्या से वृत्ताकार पथ पर घूम रहा है, यदि वह 24 घंटे में गतिमान परिक्रमा करता है तो उसकी चाल बताइए। तो चाल बराबर आप जानते हैं कि दूरी अपान समय होता है, तो इसमें 24 का भाग दे देंगे, उत्तर आपका आ जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं त्रिज्या दिया है कितना, त्रिज्या बयालीस हजार दो सौ पचास दिया है, टाइम दिया है दो चौबीस घंटे, तो चाल बराबर दूरी अपान समय होता है, इन दोनों को भाग दे दिए तो सत्रह सौ साठ दशमलव चार किलोमीटर प्रति घंटा आ गया। अथवा इसमें क्वेश्चन दिया कि गुरुत्वीय त्वरण से क्या अभिप्राय है, गुरुत्वीय त्वरण गुरुत्वाकर्षण में संबंध लिखिए। गुरुत्वीय त्वरण का मतलब होता है एक ऐसा त्वरण जो गुरुत्वाकर्षण बल के कारण उत्पन्न त्वरण को ही गुरुत्वीय त्वरण कहा जाता है। तो इसमें संबंध आप जानते हैं स्मॉल जी बराबर होता है जी एम बटे आर स्क्वायर. तो आप देख सकते हैं कि पृथ्वी के गुरुत्वीय बल के कारण, किसके कारण, पृथ्वी के गुरुत्वीय बल के कारण वस्तु में भी एक त्वरण उत्पन्न हो जाता है, इसी त्वरण को गुरुत्वीय त्वरण कहा जाता है। गुरुत्वीकरण और देखिए यहाँ संबंध मैंने बताया हुआ है कि गुरुत्वीय त्वरण जी और गुरुत्वाकर्षण नियतांक में संबंध होता है कि पृथ्वी की त्रिज्या माने आर, द्रव्यमान एम हो गया, और मानते हैं एक पिंड यहाँ पर रखा हुआ, तो इनके बीच आकर्षण बल काम करता है। तो गुरुत्वीकरण तो गुरुत्वाकर्षण का नियम कहता है एफ बराबर G M one M two बटे आर स्क्वायर, तो इसका मान ये हो गया। यदि गुरुत्वीय त्वरण जी हो तो एफ बराबर एम ए होता है, तो एम इंटू जी हो जाता है। क्या हो जाएगा, एम इंटू जी हो जाएगा। इसको समीकरण वन मान लेते हैं, इसको दो मान लेते हैं, दोनों को कंपेयर रख देंगे तो इसके स्थान पर हम एम जी रख तो आप जानते हैं कि एफ बराबर G M one M two बटे आर स्क्वायर होता है, तो एफ का मान एम जी रख देंगे, यहाँ से एम एम कैंसिल हो जाएगा, जी बराबर जी एम बटे आर स्क्वायर हो जाएगा। इसका मतलब होता है कि जो गुरुत्वीय त्वरण होता है किसी वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। यहाँ पर देख सकते हैं इसका मान कांस्टेंट होता है, जी बराबर होता है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। उसके बाद दिया है अगला क्वेश्चन, प्लाज्मा को परिभाषित कीजिए। प्लाज्मा जो होता है पदार्थ की चौथी अवस्था मानी जाती है। यह जो होती है प्लाज्मा पदार्थ को जब अधिक गर्म किया जाता है, जब उसको लावा की अवस्था में आ जाता है तो उसी को प्लाज्मा कहते हैं। जैसे लावा होता है उसी प्रकार प्लाज्मा को माना जाता है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर प्लाज्मा की परिभाषा को मैंने लिखा है। देख सकते हैं कि प्लाज्मा आंशिक रूप से आयनीकृत एक गैस है जिसमें इलेक्ट्रॉनों का एक निश्चित अनुपात किसी परमाणु या अणु के साथ होने के बजाय स्वतंत्र होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आप देख सकते हैं यहाँ पर आप में दिया गया है कि निम्नलिखित को तापमान की भौतिक अवस्था में क्या होगा। जैसे कि अगर 25 सेंटीग्रेड पर कोई जल रखा है तो किस अवस्था में होगा, तो आप जानेंगे कि जल अवस्था में, द्रव अवस्था में होगा। जीरो डिग्री सेल्सियस पर है तो ठोस अवस्था में होगा, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर है तो गैस अवस्था में होगा, यानी बॉयल करने लगेगा। उसके बाद अगला दिया है कि निम्नलिखित में से प्रत्येक को समांगी और विषमांगी मिश्रणों में बदलना यानी छांटना है। जैसे सोडा जल दिया है तो समांगी मिश्रण हो गया, लकड़ी दिया है विषमांगी हो गया, बर्फ दिया है समांगी हो गया, वायु विषमांगी हो गया, विषमांगी समांगी विषमांगी। तो आप छांट कर इस तरह से लिख सकते हैं, ये हो गया समांगी मिश्रण, ये हो गया विषमांगी मिश्रण।
उसके बाद आप में अगला क्वेश्चन दिया है कि आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है, कारण आपको इसमें बताना है। तो प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है। आकाश का रंग नीला दिखाई देता है किसके कारण? प्रकीर्णन के कारण। वायुमंडल में धूल तथा जल के असंख्य कण उपस्थित रहते हैं, एक कण नीले रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन करते हैं क्योंकि इसकी तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है, जबकि जबकि जो शेष रंग अवशोषित हो जाता है, इसी कारण आकाश का रंग क्या होता है, नीला दिखाई देता है। स्थिर प्रश्न दिया है कि वायुमंडलीय गैसों का द्रव अवस्था में परिवर्तित करने पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, यानी वायुमंडलीय गैस को द्रव अवस्था में कैसे बदल सकते हैं। वायुमंडलीय गैस को द्रव अवस्था में बदलने के लिए प्रेशर को अधिक कर दें और टेम्परेचर को कम कर दें तो द्रव अवस्था में बदल जाएगा, जैसा कि आप सिलेंडर में देखते हैं एलपीजी को भरा रहता है। यहाँ पर देखिए दाब को बढ़ाकर तथा तापमान को घटाकर गैस को द्रव अवस्था में परिवर्तित किया जा सकता है। इसकी विधि आप सिलेंडर का लिख सकते हैं कि एक सिलेंडर वायुमंडलीय गैस को भरकर इसमें लगे पिस्टन से संपीड़ित किया जाता है, यानी दबाया जाता है तथा ताप को कम करने पर पदार्थ के कण समीप आ जाते हैं और द्रव अवस्था में बदल जाते हैं, यानी दाब को बढ़ाकर कणों को समीप लाया जा सकता है। ये भी आप एक प्रश्न बन सकता है। उसके बाद दिया है कि क्रोमेटोग्राफी क्या होता है। क्रोमेटोग्राफी पर आपको वर्णन करना है। क्रोमेटोग्राफी को वर्ण लेखन कहा जाता है। क्रोमेटोग्राफी एक मिश्रण को अवयवों को अलग-अलग करने की एक तकनीक होती है। क्रोमेटोग्राफी, क्रोमो का मतलब होता है रंग, ग्राफी का मतलब होता है लिखने के लिए, यानी मिश्रण में रंगों को अलग करने की विधि को ही क्रोमेटोग्राफी कहा जाता है। जैसे कि डाई के रंगों को अलग करना, प्राकृतिक रंगों को अलग करना क्रोमेटोग्राफी का उपयोग किया जाता है। उसके बाद आपका खंड ग में दिया है कि कोशिका को जीव की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई क्यों कहा जाता है। आप जानते हैं कोशिका और कोशिका, कोशिका से ही क्या मिलता है, कोशिका कोशिका मिलकर ऊतक बनाती है। अब जब ऊतक ऊतक मिल जाता है तो अंग बन जाता है, अंग अंग मिल जाता है तो अंगतंत्र बनता है, अंगतंत्र से पूरा शरीर बन जाता है, इसलिए संरचनात्मक इकाई कहते हैं। कोशिका से ही कोशिका में कोशिका द्रव्य पाया जाता है, कोशिका द्रव्य में श्वसन होता है, श्वसन से ही पूरा प्रकाश संश्लेषण होता है, ये हो गई क्रियात्मक इकाई। तो इस कारण प्रकाश को, इसलिए जो जीव को कोशिका को क्रियात्मक और संरचनात्मक इकाई भी कहा जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं कि कोशिका सभी जीवों की मूल इकाई होती है, इसकी संरचना अनेक कोशिकांगों द्वारा होती है। कोशिकाओं की आकृति तथा आकार उनके विशेष कार्यों के अनुरूप होती है। कोशिकाओं के कारण ही कोई कोशिका जीवित रहती है और अपने सभी कार्य करती है, इसलिए कोशिका को जीवन की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई कहा जाता है। आप इसको लिख लेंगे, वेरी आसान तरीके से, बहुत सिंपल दिया गया है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आप में यहाँ पर देख सकते हैं दिया है कि पौधों में एपिडर्मिस की भूमिका क्या होती है। तो जो एपिडर्मिस की भूमिका आपको बताना है तो पौधों में जल की जो हानि को कम करने के लिए कामदायक होती है। जो पौधों में जल की हानि होती है उसको एपिडर्मिस बचाता है और पौधों की रक्षा करता है। यह परजीवी से रक्षा करता है, रोगाणुओं के प्रवेश को रोकता है, यह पौधों के शरीर के बाहरी आवरण को बनाता है। पौधों के बाहरी आवरण कौन बनाता है? तो एपिडर्मिस बनाता है। यह पौधे के शरीर की आंतरिक ऊतकों की सुरक्षा करता है। यह आपका नाइन्थ क्वेश्चन था, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले ले सकते हैं।
यहाँ पर देख सकते हैं। अगला है अस्थि और उपास्थि में आपको अंतर बताना है। यहाँ पर देखते हैं उपास्थि और अस्थि में अंतर। उपास्थि जो होता है लचीली और कोमल होता है, जबकि अस्थि दृढ़ और कठोर मजबूत होता है। इसके मैट्रिक्स में यानी जो द्रव होता है इसमें कॉन्ड्रिन प्रोटीन पाया जाता है, जबकि अस्थि के मैट्रिक्स में ओसिन प्रोटीन पाया जाता है। इसमें कोशिका विभाजन बढ़ती है, इसमें कोशिका विभाजन जो कि ऑस्टियोब्लासिस से, ऑस्टियोब्लासिस से बढ़ती है, ऑस्टियोब्लास्ट होता है। कोशिका विभाजन किसमें होता है? ऑस्टियोब्लास्ट से बढ़ती है। उसके बाद आपने गुणसूत्र दिया, क्या दिया है? गुणसूत्र के बारे में आपको लिख लेना है। तो गुणसूत्र आप देख सकते हैं, आपको अपनी किताब से लिख लेना है, थोड़ा मैं बता दे रहा हूँ। गुणसूत्र अनुवांशिक लक्षणों का संवहन पीढ़ी दर पीढ़ी का निर्धारण करता है। या कोशिका का जो क्रोमेटिन होता है नाभिक में प्रोटीन डीएनए के बने होते हैं। तो आप इसका चित्र छाप लेंगे अपने बुक से। तो ये सभी क्या है आपका नौ का जो था क्लास नाइन्थ का विज्ञान का ardhvaarshik paper का संपूर्ण हल था। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक कर लीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।